तृतीय परिच्छेद। केवल पांडित्य मिथ्या, साधना और विवेक वैराग्य। समाधि की बातें करते करते ठाकुर का भावांतर हो गया। उनके चंद्रमुख से स्वर्गीय ज्योति निकलने लगी। अब बाह्य ज्ञान नहीं है, मुख में एक भी बात नहीं, नेत्र स्थिर। निश्चय ही जगत के नाथ के दर्शन कर रहे हैं। अनेक क्षण पश्चात प्रकृतिस्थ होकर बालक की न्यायी कहते हैं, आमी जल खाबो, मैं पानी पीऊंगा। समाधि के पश्चात जब जल पीने के लिए मांगते हैं, तब भक्तों को पता लग जाता है कि अब क्रमशः इन्हें होश आ जाएगा। ठाकुर भाव में कहने लगे, माँ, उस दिन ईश्वर विद्यासागर को दिखाया था। उसके पश्चात मैंने फिर कहा था, माँ, मैं और एक पंडित को देखूंगा, इसीलिए तुम मुझे यहां लाई हो। फिर शशधर की ओर ताक कर बोले, बाबा, और थोड़ा सा बल बढ़ाओ और कुछ दिन साधन भजन करो। पेड़ पर बिना चढ़े फल का गुच्छा, फिर तुम तो लोगों के भले के लिए ही यह सब कुछ कर रहे हो। यह कहकर ठाकुर शशधर को मस्तक झुकाकर नमस्कार करते हैं और भी कहते हैं, जब पहले पहल तुम्हारी बात सुनी तो पूछा था कि यह पंडित क्या कोरा पंडित ही है या विवेक वैराग्य भी है। जिस पंडित का विवेक नहीं है वह पंडित ही नहीं है। यदि आदेश हो जाए तो लोक शिक्षा में दोष नहीं है। आदेश पाकर यदि कोई लोक शिक्षा दे तो उसे कोई हरा नहीं सकता। वागवादिनी के पास से यदि एक भी किरण आ जाती है तो फिर ऐसी शक्ति होती है कि बड़े बड़े पंडितगण भी केचुए की भांति हो जाते हैं। दीपक जलाने पर बरसाती कीड़े ढेर के ढेर अपने आप ही आ जाते हैं, पुकारना नहीं पड़ता। वैसे ही जिसने आदेश पाया है उसे लोगों को पुकारना नहीं पड़ता। अमुक समय लेक्चर होगा कहकर खबर भेजनी नहीं पड़ती। उनकी ऐसी खेच होती है कि लोग उसके पास अपने आप आ जाते हैं। तब राजा, बाबू दल के दल आते हैं और पूछते रहते हैं, आप क्या लेंगे? आम, संदेश, रुपया, पैसा, शॉल इत्यादि लाया हूं, आप क्या लेंगे? मैं उन सब लोगों से कहता हूं, दूर रखो, मुझे यह सब अच्छा नहीं लगता, मैं कुछ नहीं चाहता।
चुंबक क्या लोहे से कहता है, तुम मेरे निकट आओ। आओ कहना नहीं पड़ता। लोहा अपने आप ही चुंबक पत्थर के आकर्षण से दौड़ा आता है। ऐसा मनुष्य पंडित अर्थात विद्वान चाहे नहीं होता। इस कारण यह मत सोचो कि उसको ज्ञान की कुछ कमी है। पुस्तक पढ़ने से क्या ज्ञान हो जाता है? जिसने आदेश प्राप्त कर लिया है, उसके ज्ञान का शेष नहीं होता। वह ज्ञान ईश्वर के पास से आता है, खत्म नहीं होता। उस देश में धान मापने के समय एक व्यक्ति मापता है तथा और एक जन राश अर्थात ढेर ठेल देता है। वैसे ही जिसने आदेश पा लिया है, वह जितनी चाहे लोक शिक्षा देता रहता है। माँ उसके पीछे से ज्ञान की राश ठेल देती है। वह ज्ञान कभी भी समाप्त नहीं होता। माँ का यदि एक बार कटाक्ष हो जाता है तो फिर ज्ञान का क्या अभाव रहता है? तभी तो पूछता हूं कि कोई आदेश पाया है कि नहीं? हाजरा, हाँ, अवश्य ही आदेश प्राप्त किए हुए हैं। क्यों महाशय? पंडित, नहीं, आदेश ऐसा तो कुछ नहीं मिला। गृहस्वामी, आदेश तो चाहे नहीं प्राप्त किया, किंतु कर्तव्य बोध से लेक्चर देते हैं। श्री रामकृष्ण, जिसे आदेश नहीं मिला उसके लेक्चर से क्या होगा? एक जन ने लेक्चर देते हुए कहा था, भाई रे, मैं कितनी शराब पिया करता, यह करता था, वह करता था। यह बात सुनकर लोग शोर करने लगे, साला क्या कह रहा है रे, शराब पिया करता था। यह बात कहते ही उल्टी गड़बड़ हो गई। इसीलिए भला व्यक्ति बने बिना लेक्चर से कोई उपकार नहीं होता। बरिशाल वाले एक सब जज ने कहा था, महाशय आप प्रचार आरंभ करें तो फिर मैं भी कमर कसता हूं। मैंने कहा, अरे भाई एक कहानी सुनो। उस देश अर्थात कामार पुकुर में हलदार पुकुर नामक तालाब है। बहुत जन उसके किनारे पर बाह्य कर दिया करते थे। प्रातः के समय जो लोग तालाब पर आते, गाली गलौच में उनके भूत भाग जाते, किंतु गाली गलौच से कुछ काम नहीं होता था। फिर दूसरे दिन भी प्रातः किनारे पर पाखाना किया हुआ लोग देखते। कुछ दिन बाद कंपनी अर्थात म्यूनिसिपैलिटी के एक चपरासी ने तालाब के निकट एक हुक्म लगा दिया। कैसा आश्चर्य, एकदम ही वहां पर बाह्य जाना बंद। तभी कहता हूं, तुच्छ व्यक्ति के लेक्चर देने से कुछ काम नहीं होता। चपरास रहने पर ही लोग मानेंगे।
ईश्वर का आदेश बिना हुए लोक शिक्षा नहीं होती। जो व्यक्ति शिक्षा देगा, उसमें बहुत शक्ति चाहिए। कलकत्ता में अनेक हनुमानपुरिया हैं, उनके संग तुम्हें लड़ना होगा। ये लोग तो जो चारों ओर सभाओं में बैठे हुए हैं, पाठा हैं, बलि के पशु, भैंसा बकरे हैं। चैतन्य देव अवतार हैं, वे जो कर गए हैं उसका ही क्या रह गया है बताओ तो जरा। और जिसने आदेश नहीं पाया है उसके लेक्चर से क्या उपकार होगा? तभी तो कहता हूं, ईश्वर के पाद पद्मों में मग्न हो जाओ। यह बात कहकर ठाकुर प्रेम में मतवाले होकर गाना गाते हैं। भावार्थ, इस सागर में डूबने से मरता नहीं, यह तो अमृत सागर है। मैंने नरेंद्र से कहा था, ईश्वर रस का समुद्र है, तू इस समुद्र में डुबकी लगाएगा कि नहीं बता। अच्छा कल्पना कर, एक कटोरी में रस भरा हुआ है और तू मक्खी हो गया है, कहां पर बैठकर मुख बढ़ाकर रस पिएगा? नरेंद्र ने कहा, मैं कटोरी के किनारे पर बैठकर मुख बढ़ाकर पीऊंगा, क्योंकि अधिक दूर जाने पर डूब जाऊंगा। तब मैं बोला, बेटा यह सच्चिदानंद सागर है, इसमें मरण का भय नहीं। यह सागर अमृत सागर है। जो अज्ञानी है वे ही कहते हैं कि भक्ति प्रेम की बढ़ा बढ़ी अर्थात अति नहीं करनी चाहिए। क्या ईश्वर प्रेम की अति होती है? तभी तुम्हें कहता हूं, सच्चिदानंद सागर में मग्न हो जाओ। ईश्वर लाभ होने पर क्या चिंता, तब आदेश भी होगा, लोक शिक्षा भी होगी। चतुर्थ परिच्छेद। ईश्वर लाभ के अनंत पथ, भक्ति योग ही युग धर्म। श्री रामकृष्ण, देख, अमृत सागर पर जाने के अनंत पथ हैं, जिस किसी भी प्रकार से क्यों न हो, इस सागर में गिरने से ही हो जाता है। कल्पना करो, अमृत का एक कुंड है, किसी भी प्रकार से मुख में तनिक सा यह अमृत पड़ने से ही अमर हो जाओगे। तुम चाहे स्वयं छलांग मारकर गिर पड़ो या सीढ़ी द्वारा धीरे धीरे उतरकर तनिक सा खाओ अथवा कोई तुम्हें धक्का मारकर ही गिरा दे, फल एक ही है। तनिक सा भी अमृत का आस्वादन करने से ही अमर हो जाओगे। अनंत पथ है, उनमें ज्ञान, कर्म, भक्ति, जिस पथ द्वारा ही चाहे जाओ, आंतरिक होने पर ईश्वर मिलेंगे। योग तीन प्रकार के हैं, ज्ञान योग, कर्म योग और भक्ति योग।
ज्ञान योग, ज्ञानी ब्रह्म को जानना चाहता है, नेति नेति विचार करता है। ब्रह्म सत, जगत मिथ्या, यह विचार करता है। सत असत विचार करता है। विचार का शेष जहां पर होता है वहां पर समाधि होती है और ब्रह्म ज्ञान लाभ होता है। कर्मयोग, कर्म द्वारा ईश्वर में मन रखना, जो तुम सिखाते हो। अनासक्त होकर करने से प्राणायाम, ध्यान, धारणा आदि कर्मयोग है। गृहस्थी लोग यदि अनासक्त होकर ईश्वर में फल समर्पित करके, उनमें भक्ति करके गृह कार्य करें तो वह भी कर्मयोग है। ईश्वर में फल समर्पण करके पूजा, जप आदि कर्म करने का नाम भी कर्मयोग है। ईश्वर लाभ ही कर्मयोग का उद्देश्य है। भक्ति योग, ईश्वर का नाम, गुण, कीर्तन इत्यादि करके मन उनमें रखना। कलयुग के लिए भक्ति योग सहज पथ है। भक्ति योग ही है युग धर्म। कर्म योग बड़ा कठिन। प्रथमतः पहले भी बताया था, समय ही कहाँ है। शास्त्र में जो जो कर्म करने के लिए कहा है उसका समय कहाँ? कली में आयु कम है। फिर अनासक्त होकर फल की कामना न करके कर्म करना बड़ा भारी कठिन है। ईश्वर प्राप्ति बिना हुए ठीक ठीक अनासक्त नहीं हुआ जाता। न जाने कहाँ से आसक्ति आ पड़ती है, तुम्हें पता भी नहीं लगने पाता। ज्ञान योग भी इस युग में भारी कठिन है। एक तो है जीव का अन्नगत प्राण, उस पर आयु कम, और फिर देह बुद्धि किसी तरह से भी जाती नहीं। इधर देह बुद्धि जाए बिना ज्ञान तो बिल्कुल भी नहीं होगा। ज्ञानी कहता है, मैं वही ब्रह्म हूं, मैं शरीर नहीं, मैं क्षुधा, तृष्णा, रोग, शोक, जन्म, मृत्यु, सुख, दुख आदि से पार हूं। यदि रोग, शोक, सुख, दुख इत्यादि का बोध रहता है तो तुम ज्ञानी कैसे होगे? इधर कांटों से हाथ कट रहा है, धड़ाधड़ खून बह रहा है, खूब दर्द है, फिर भी कहता है, कहाँ हाथ तो नहीं कट रहा, मुझे क्या हुआ है? तभी तो इस युग के लिए है भक्ति योग। इससे अन्य पथों की अपेक्षा सहज में ईश्वर के निकट जाया जाता है। ज्ञान योग अथवा कर्म योग और अन्य पथों द्वारा भी ईश्वर के निकट जाया जा सकता है, किंतु ये सब पथ बड़े भारी कठिन हैं। भक्ति योग युग धर्म है। इसका यह मतलब नहीं है कि भक्त एक जगह जाएगा, ज्ञानी अथवा कर्मी और एक जगह जाएगा। इसका अर्थ है जो ब्रह्म ज्ञान चाहते हैं वे यदि भक्ति पथ को पकड़कर जाते हैं तो भी ज्ञान लाभ करेंगे। भक्तवत्सल यदि चाहें तो वे चाहने से ही ब्रह्म ज्ञान दे सकते हैं।
भक्त ईश्वर का साकार रूप देखना चाहता है और उनके संग में आलाप करना चाहता है। प्रायः ब्रह्म ज्ञान नहीं चाहता, तब भी ईश्वर तो इच्छामय है। उनकी यदि खुशी हो तो वे भक्त को समस्त ऐश्वर्य का अधिकारी कर देते हैं, भक्ति भी देते हैं, ज्ञान भी देते हैं। कलकत्ता में कोई यदि एक बार आकर रह सके तो गढ़ का मैदान, सोसाइटी, एशियाटिक सोसाइटीज म्यूजियम सभी देख सकता है। बात तो यही है कि अब कलकत्ता कैसे आना हो। जगत की माँ को पा लेने पर भक्ति भी मिलेगी, ज्ञान भी मिलेगा। भाव समाधि में रूप दर्शन, निर्विकल्प समाधि में अखंड सच्चिदानंद दर्शन होता है। तब अहम, नाम, रूप नहीं रहता। भक्त कहता है, माँ, सकाम कर्म में मुझे बड़ा भय होता है। उस कर्म में तो कामना है, वहां कर्म करने से फल मिलेगा और फिर अनासक्त होकर कर्म करना कठिन है। सकाम कर्म करने से तुम्हें भूल जाऊंगा, इसीलिए ऐसे कर्म का प्रयोजन नहीं है। जब तक तुम्हें न पालूं तब तक के लिए कर्म कम हो जाए। जितना सा भी कर्म रहे उसे भी जैसे अनासक्त होकर कर सकूं और संग संग जैसे खूब भक्ति हो जाए। और जब तक तुम्हें पा न सकूं तब तक किसी नूतन कर्म में मन न जड़ित हो। तब फिर जब तुम आदेश करोगी तब तुम्हारा कर्म करूंगा, नचेत नहीं।